हेलो स्टूडेंट, हेलो फ्रेंड्स, आज हम बचे हुए क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे जो कि 21 नंबर से होंगे और जो कि 40 नंबर तक जाएँगे, क्योंकि कल हम लोगों ने 20 क्वेश्चन ही डिस्कस किए थे। जो आज क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वो assertion and reason based MCQ question होंगे और केस बेस्ड एमसीक्यूज होंगे। तो सबसे पहले डिस्कस करेंगे हम assertion and reasoning based MCQ question, जो कि 21 नंबर से 25 नंबर तक है, जिसमें जो क्वेश्चन हैं वो दिए गए हैं उनमें दो स्टेटमेंट लिखे होंगे। एक स्टेटमेंट का मतलब जो लिखा होगा वो होगा एसर्शन, और जो दूसरा स्टेटमेंट होगा उसको हम लोग रीजन बोलेंगे। यानी कि एक जो स्टेटमेंट है जिसको हम लोग बोल सकते हैं कि, कि स्टेटमेंट क्या है, वो <clears throat> जो सेंटेंस बोला गया है वो क्या है, और जो सेंटेंस है उसके नीचे एक रीजन दिया गया होगा, यानी कारण दिया गया होगा। तो दोनों को हमें स्टडी करना है बढ़िया तरीके से। और जो कोड्स दिए गए होंगे ए बी सी डी, जो कि ए में होगा कि both A and R are true and R is the correct explanation of A. Then B जिसमें लिखा होगा both A and R are true but R is not correct explanation of A. Then C, A is true but R is false, and D, A is false but R is true. तो let's we begin the question from 21 number. तो अपना जो पहला क्वेश्चन है एसर्शन, जो कि लिखा हुआ है कि India has a federal system, India में फेडरल सिस्टम है, और रीजन इसका लिखा हुआ है कि under the unitary system either there is only one level of government और sub unit are subordinate to the central government. जो तो ये 21 नंबर का क्वेश्चन जो है वो आपने बढ़िया तरीके से सुन लिया है, आप देख भी पा रहे होंगे स्क्रीन पे कि India has a federal system, ठीक है ना। अब इसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा कि both A and R are true but R is not the correct explanation. अब ये कैसे होगा, देखिए India has a federal system और रीजन लिखा हुआ है under a unitary system either there is only one level of government और sub unit are subordinate to the central government, ठीक है ना। तो इंडिया जो है फेडरल सिस्टम लगता है, और यूनिटरी सिस्टम जहाँ पर के एक लेवल होता है गवर्नमेंट में या गवर्नमेंट का, और जो सब यूनिट्स होते हैं वो सबऑर्डिनेट होते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के। तो यानी कि जो दोनों ही सेंटेंस आपस में एक दूसरे के अगेंस्ट में गए हैं। फेडरल सिस्टम यानी कि जहाँ पर सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट जो होती है उनके बीच में पावर का डिवीज़न होता है, जबकि यूनिटरी सिस्टम में सेंट्रल स्टेट तो होते हैं बट यहाँ पर पावर के डिवीज़न के मामले में बोला जाएगा कि डिवीज़न यहाँ पर होते नहीं पावर का, यानी कि यूनिटरी सिस्टम जो है वहाँ पर केवल एक ही लेवल जो होता है वो पावरफुल होता है, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट होता है। अब अपना जो दूसरा क्वेश्चन है वो ये है कि जो असर्शन दिया गया है कि sustainable development is essential for economic growth of the countries, यानी कि जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट होता है वो इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है देश के लिए। अब सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो है वो इंश्योर करता है कि जो इन्वायरमेंट फ्रेंडली जो सुधार हैं वो एडॉप्टेड होते हैं, जिससे कि जो प्रोडक्शन प्रोसेस है उसको हम आगे बढ़ा सकें। यानी कि जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट यानी कि प्रोग्रेसिव जो डेवलपमेंट हो रहा है, जो स्टेबल डेवलपमेंट हो रहा है, ठीक है ना, वो इन्वायरमेंट फ्रेंडली अगर सुधार किए जाएँ तो वो प्रोडक्शन प्रोसेस को आगे बढ़ाता है, ठीक है ना। अब ये इसका जो आंसर होगा वो आंसर क्या होगा कि जो एसर्शन है वो क्या है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट is essential, यानी कि आवश्यक है for economic growth of development के लिए। और सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंश्योर करता है इन्वायरमेंट फ्रेंडली मेजर्स, यानी कि जो प्रकृति के हिसाब से जो ये सुधार होते हैं वो इसके अनुकूल होता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट, और जो कि एडॉप्टेड किया जाता है जिससे कि प्रोडक्शन प्रोसेस को आगे बढ़ाया जाए। तो ये दोनों ही स्टेटमेंट एक दूसरे को म्यूचुअली <clears throat> हैंडल कर रहे हैं आपस में एक दूसरे के साथ। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो कि अपने आप में ही क्लियर है कि प्रोग्रेसिव डेवलपमेंट माना जाएगा, जो कि इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए बिल्कुल आवश्यक है। और क्यों आवश्यक है? क्यों-, क्योंकि ये इन्वायरमेंट फ्रेंडली होता है, जो उसमें सुधार होते हैं और जो कि प्रोडक्शन प्रोसेस को आगे बढ़ाने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। अब प्रोडक्शन प्रोसेस जो होता है वो दोनों तरफ से आता है, ठीक है ना। अगर इन्वायरमेंट फ्रेंडली जो प्रोसेस उसमें लग रहा है और जिस किसी किसी में इन्वायरमेंट फ्रेंडली प्रोसेस नहीं लग रहा है, लेकिन डेवलपमेंट जो है वो टिकाऊ कौन सा है, तो आप बोलेंगे सस्टेनेबल डेवलपमेंट, ठीक है ना। जबकि जो डेवलपमेंट जो कि मशीन से या फिर, ए, पॉल्यूशन से कि आगे मतलब पॉल्यूशन क-, क-, बढ़ा के किया जा रहा है, ठीक है ना, उसमें भी डेवलपमेंट हो रहा है नो डाउट, बट डेवलपमेंट कौन सा आगे जा रहा है, तो आप बोलेंगे सस्टेनेबल डेवलपमेंट, ठीक है। अपना जो तीसरा क्वेश्चन है वो क्या है कि high average income is not indicative of overall wellbeing of a human development in a country, यानी कि ऊंची जो एवरेज इनकम होती है वो इंडिकेटिव नहीं है, सूचकांक नहीं है हर प्रकार के जो ह्यूमन बीइंग के डेवलपमेंट का जो देश में होते हैं उनके ओवरऑल डेवलपमेंट का वो सूचक नहीं माना जाता है, ठीक है ना। जबकि रीजन क्या कह रहा है, average income does not cover indicators like the level of literacy rate, health facilities, public facilities in a country. अब जिसका आंसर होगा वो क्या होगा, कोड नंबर ए पे जाएंगे हम लोग। Both A and R are true but R is the correct explanation of A. तो क्लियर है अपने आप में कि जो हाई एवरेज इनकम है वो ओवरऑल वेलबींग जो ह्यूमन डेवलपमेंट का होता है, यानी कि चर चरमुखी विकास जिसे बोलते हैं, ठीक है ना, वो इसका सूचक नहीं होता। अब क्यों नहीं होता है? क्योंकि उस एवरेज इनकम में केवल हम लोग इनकम को ही पैमाना मानते हैं, ठीक है ना, जबकि ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए, ओवरऑल जो मतलब आदमी के विकास के लिए इनकम ही ज़रूरी पैमाना नहीं है, बल्कि हेल्थ और एजुकेशन भी होना बहुत ज़रूरी है। इवन पब्लिक फैसिलिटीज़, इवन यहाँ तक कि जो रिसोर्सेज की जो क्वालिटी और क्वांटिटी है उसका भी होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है ना। तो केवल हम इनकम को लेके ही टिके नहीं रहेंगे, बल्कि हमें इसके आगे भी बढ़ना होगा। अब अपना जो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ठीक है ना, ट्वेंटी फोर नंबर एसर्शन क्या लिखा हुआ है, the availability of resources is not the only necessary condition for the development of any region. यानी कि रिसोर्सेज की उपलब्धता का होना, यानी कि रिसोर्सेज का होना ये केवल ज़रूरी नहीं है, आवश्यक नहीं है, ठीक है ना, is not only necessary condition for the development of any region, ठीक है ना, कि मतलब किसी भी देश की तरक्की के लिए केवल ये ही बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, रिसोर्सेज का होना ही ज़रूरी नहीं है, बल्कि जो रीजन क्या कह रहा है, not only availability of resources but also corresponding changes in the technology is necessary for development of any region. यानी कि रिसोर्सेज जो है वो तो मून पे भी मिलेंगे आपको, जुपिटर पे भी मिलेंगे, ठीक है ना, या फिर किसी गांव में भी मिलेंगे, ठीक है, या फिर किसी हिली एरियाज में भी मिलेंगे, लेकिन अगर करस्पॉन्डेंस नहीं हो पा रही है उसकी, यानी कि उसकी जो एक तरीके से अप्रोच नहीं हो पा रही है, किसकी अप्रोच नहीं हो पा रही है, टेक्नोलॉजी की, तो फिर डेवलपमेंट उस रीजन का तो हंड्रेड परसेंट रुकेगा। तो निश्चित तौर पर ये कोड जो है ए है, जिसमें आपको कहना चाहिए कि A, both A and R are true and R is the correct explanation of A, क्योंकि रिसोर्सेज का होना ही ज़रूरी नहीं है, बल्कि उसके बराबर से टेक्नोलॉजी का भी होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है ना। और टेक्नोलॉजी जो होती है वो रिसोर्सेज को ना केवल मतलब एक तरीके से लाइबल मतलब योग्य बनाती है मनुष्यों के लिए, बल्कि जो जो एक लोग होते हैं, ठीक है ना, उनके अंदर भी एक तरीके की कैपेसिटी पैदा करती है रिसोर्सेज को यूज़ करने की, क्योंकि जो टेक्नोलॉजी वहीं पर होती है जहाँ पर एजुकेशन होती है, जहाँ पर हेल्थ अच्छी होती है, ठीक है स्टूडेंट। तो अपना नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, assertion crops are grown depending upon the variation in soil, climate and cultivation process. यानी कि जो क्रॉप्स है वो जिसका जो ग्रोथ होती है, जो जहाँ पर पैदा होती है, वो बहुत सारे ऐसी चीज़ें होती हैं विभिन्न प्रकार की जिनके ऊपर टिकाऊ होती है, जैसे कि सॉइल, क्लाइमेट, कल्टीवेशन। और रीजन क्या कहता है, crops are grown according to the availability of water. जो क्रॉप्स होती हैं वो वाटर की अवेलेबिलिटी की वजह से ही संभव हो पाती हैं। तो अपना जो क्वेश्चन तो आप समझ होंगे। अब यहाँ पर जो कहा जा रहा है, जो फैक्टर है यहाँ पर कि सॉइल का, क्लाइमेट का और कल्टीवेशन का, ठीक ना। देखिए रीजन क्या कह रहा है कि crops are grown according to the availability of water. केवल वाटर ही नहीं होता है सब कुछ। अगर वाटर ही सब कुछ होता तो फिर समुद्र में सबसे ज़्यादा खेती हो रही होती, या फिर रिवर में सबसे ज़्यादा खेती हो रही होती, ठीक है ना, या फिर पॉन्ड में या फिर रिजर्वियर में। लेकिन उसके अलावा जो वाटर, वाटर क्रॉप्स को की ग्रोथ को आगे बढ़ाने में बहुत सहायक होता है, लेकिन हर प्रकार की क्रॉप्स को नहीं। जैसे कि आपने देखा होगा कि जैसे आप लोग सिंघाड़े खाते हो तो वो कहाँ पर पैदा होते हैं? पानी में पैदा होते हैं, ठीक है ना। लेकिन हर क्रॉप्स तो पानी में नहीं पैदा हो सकती ना। जैसे कि पीसी कल्चर है, फिशरीज़ है, खेती में नहीं आती है, बट है एक प्रकार का ये प्रोडक्शन होता है, ठीक है ना, फूड का। तो निश्चित तौर पर पानी के अलावा हमें सॉइल और करस्पॉन्डिंग क्लाइमेट चाहिए, साथ में कल्टीवेशन प्रोसेस भी चाहिए, जिसमें हमें लेबर से लेकर, ठीक है ना, और विनोइंग से लेकर हार्वेस्टिंग से लेकर वो सारी चीज़ें यूज़ करते हैं। कल्टीवेशन प्रोसेसेस होना बहुत ज़रूरी है। तो स्टूडेंट आप समझ गए होंगे कि जो ये असर्शन और रीजन बेस्ड क्वेश्चन है, इसको आपको बहुत गहराई से समझना होगा। कोई गहराई से नहीं समझेंगे तो आपको ये थोड़ा दिक्कत करेगा। अब अपना नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो केस बेस्ड एम सी क्यूज़ हैं। इसमें डायरेक्शन जो है वो 26 नंबर से 30 नंबर तक के दिए गए हैं, ठीक है ना। अब इन सोर्सेज को थोड़ा आपको ध्यानपूर्वक पढ़ना होगा और फिर इनके बेसिस पे आपको क्वेश्चन सर्च करने होंगे। तो देखिए हम लोग क्वेश्चन सर्च करते हैं। सबसे पहले हम लोग पैराग्राफ पढ़ते हैं। Our constitution did not give the status of national language, यानी कि हमारे संविधान ने किसी भी लैंग्वेज को, है ना, स्टेटस नहीं दिया है, दर्जा नहीं दिया है कि वो मतलब केवल एक नेशनल लैंग्वेज के रूप में ही स्वीकार की जाए। Hindi was identified as the official language, ठीक है ना, लेकिन क्योंकि हमारे संविधान ने did not give status of national language to any one language, यानी किसी भी एक लैंग्वेज को दर्जा नहीं दिया है और हिंदी को आइडेंटिफाई किया गया है केवल। आइडेंटिफाई का मतलब एक तरीके से उसको समझा गया है, ठीक है ना। आइडेंटिफाई यानी कि इसको पहचाना गया है, स्वीकार किया गया है, मतलब पहचाना गया है, यहाँ पर ज़्यादा बेटर रहेगा मेरे ख्याल से। तो ऑफिशियल लैंग्वेज के रूप में पहचाना गया है, ना कि इसको अडॉप्ट किया गया है, ना कि इसको एक तरीके से मतलब प्रैक्टिस में लाया गया है। लेकिन हिंदी जो है वो मदर टंग है केवल 40% से ज़्यादा लोगों की, 40 से 42% के बीच में केवल। तो इस प्रकार से यहाँ पर बहुत सारे ऐसे सुरक्षा की गई है दूसरी लैंग्वेज को बचाने के लिए, क्योंकि हिंदी अगर श्रीलंका की तरीके से 74% लोगों के द्वारा बोली जाती निश्चित तौर पर यहाँ पर एक बहाना या दबाव हो सकता था कि हिंदी को मदर लैंग्वेज और ऑफिशियल और नेशनल लैंग्वेज घोषित करने का, लेकिन क्या होता, उसका परिणाम तो श्रीलंका में हमने देख ही लिया है। तो निश्चित तौर पर जो गलतियाँ श्रीलंका में की गई थी उनके बेसिस पे हमने यहाँ पर सेफ गार्ड्स और प्रोडक्शन किए हैं जिससे कि हम दूसरी लैंग्वेज को बचा सकें। अब देखिए साथ में बिसाइड्स यानी कि इसके अलावा Hindi there are twenty one other language, यहाँ पर हिंदी के अलावा भी ट्वेंटी वन लैंग्वेज दी गई हैं जिनको रिकॉग्नाइज़ किया गया है, पहचाना गया है शेड्यूल लैंग्वेज के रूप में। अब शेड्यूल लैंग्वेज का मतलब वो लैंग्वेज जो कि किसी न किसी कारण से लुप्त हो रही हैं या जो बहुत इंपॉर्टेंट थी, ठीक है ना। अब संविधान की तरफ से न केवल उनको मतलब सुरक्षा दी गई है, प्रोटेक्शन दिया गया है, बल्कि इनके स्पीकर्स को जो उनके बोलने वाले हैं, ठीक है ना, उनको भी मतलब एक तरीके से मतलब उनके बीच में अवेयरनेस जाएगी, उनके बीच में एक तरीके से उनको मतलब लगेगा कि हाँ भाई उनकी लैंग्वेज की सेफ गार्डिंग हो रही है, प्रोडक्शन हो रही है। तो निश्चित तौर पर ये मतलब एक तरीके से क्षेत्रीय विभिन्नताओं को एक साथ म्यूचुअली बॉन्डिंग करने के लिए बहुत ज़्यादा प्रेरित करेगी और ये संविधान का एक बहुत ही अच्छा डिसीजन है। अब देखिए आगे, एक कैंडिडेट जो कि एग्ज़ाम में बैठता है, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा ऑप्टेड होता है, जिसमें जो एग्ज़ाम होता है वो किसी भी लैंग्वेज में मतलब किसी भी लैंग्वेज में इसको करने के लिए जो सेंट्रल गवर्नमेंट होती है उसको दिशा निर्देश होते हैं संविधान की तरफ से। तो निश्चित तौर पर जो भी लैंग्वेज यहाँ पर ट्वेंटी वन लैंग्वेज दी गई हैं संविधान की तरफ से, उनमें किसी किसी एक भी लैंग्वेज में अगर कोई कैंडिडेट किसी भी जगह पर एग्ज़ाम देने जाता है, भले वो अपने नेटिव प्लेस से हर के उन क्षेत्रों में जाता है जहाँ पर उसकी लैंग्वेज अपनी नहीं है, तो अगर वो फॉर्म में अप्लाई करता है अपनी ही लैंग्वेज को, तो निश्चित तौर पर उसको क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा, बट उसको अपनी ही लैंग्वेज का क्वेश्चन पेपर उस क्षेत्रीय भाषाओं के साथ भी मिलेगा जहाँ जिस स्टेट में वो जा रहा है। अब state to have their own official language, यानी कि स्टेट की भी अपनी खुद की ऑफिशियल लैंग्वेज होती है, जैसे कि राजस्थान की राजस्थानी होती है, महाराष्ट्र की मराठी होती है। लेकिन यहाँ पर देखने वाली बात यह है कि जिनकी स्क्रिप्ट तैयार हो चुकी है उनको तो हमने लैंग्वेज मान लिया, और जिनकी स्क्रिप्ट तैयार नहीं हो, हो चुकी है हमने उनको डायलेक्ट माना है। इस बात का ध्यान रखें। जैसे कि राजस्थान में राजस्थानी है तो राजस्थान जो है बोली है, डायलेक्ट है, ना कि लैंग्वेज है, ठीक है ना। हमें इसका ध्यान रखना होगा, ये नहीं कि हम कहीं पर भी अपनी कोई भी बात लगा दें। Much of the government work take place in official language, यानी कि बहुत सारा जो काम होता है वो ऑफिशियल लैंग्वेज में ही होता है, जो कि एक तरीके से लैंग्वेज मानी जाती है, स्वीकार की जाती है उसे संबंधित राज्य की। जैसे कि श्रीलंका में जो लीडर थे हमारे कंट्री की तरीके से इन्होंने बहुत ज़्यादा सब मतलब सावधानी पूर्वक वाला एटीट्यूड अपनाया, हिंदी को यूज़ करने को लेकर, हिंदी के मतलब विस्तार को लेकर, ठीक है ना। और संविधान के अनुसार जो इंग्लिश है जो है उसका ऑफिशियल पर्पज़ के लिए यूज़ 1965 से रोक दिया गया था, लेकिन पूरी तरीके से पाबंदी नहीं लगाई थी। और मैंने जो हिंदी स्पीकर्स जो स्टेट थे डिमांडेड करने लगे कि जो इंग्लिश का यूज़ है, ठीक है ना, नॉन हिंदी स्पीकिंग स्टेट थे, वो इंग्लिश का यूज़ जो है कंटिन्यू होना चाहिए। तमिलनाडु में ये मूवमेंट था, बहुत ज़्यादा मतलब अपने विकराल रूप में आ चुका था, तो सेंट्रल गवर्नमेंट थी उसने मतलब इस प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया था कि जो इंग्लिश है वो केवल अकेले नहीं बोली जाएगी, बल्कि हिंदी के साथ इसको मतलब ऑफिशियल पर्पज़ के लिए यूज़ किया जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर डोमिनेशन था जो इंग्लिश लैंग्वेज का, वो रोक दिया गया। अब देखिए, many critics think that this a solution favour the English speaking elite, लेकिन कुछ जो आलोचक थे उनको ये सोचने लगे कि जो ये सॉल्यूशन है, जो ये मतलब एक तरीके से सुझाव है, ठीक है ना, सॉल्यूशन है, वो इंग्लिश स्पीकिंग एलाइट्स को फेवर करेगा। Promotion of Hindi continues to be official policy, जो हिंदी का यूज़ है वो ऑफिशियल पॉलिसी के लिए गवर्नमेंट की तरफ से होता रहेगा इंडिया में। और प्रमोशन का मतलब ये नहीं निकाला जाएगा कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो हिंदी को थोप रही है उन्हें राज्यों में जहाँ पर लोग डिफरेंट लैंग्वेज बोलते हैं। तो ये फ्लेक्सिबिलिटी शो करती है हमारे इंडियन पॉलिटिकल लीडर्स की, जो कि मतलब मतलब एक तरीके से help our country avoid the kind of situation, यानी कि वो एक तरीके से उन सिचुएशन से बाहर निकलने की कोशिश करते हैं जिसमें श्रीलंका फंसा हुआ था, ठीक है ना। अब हम लोग क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं बारी बारी से। Why there are many safeguard to protect different language of India, यहाँ पर ऐसे कौन से सुधार किए गए हैं डिफरेंट लैंग्वेज के प्रोटेक्शन के लिए। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा कि ये सारे चीज़ें हैं, क्योंकि Hindi is our official language, Hindi is spoken by forty percent, ठीक है ना, Indians, there is a tendency to call Hindi as our national language. तो ये सारी चीज़ें हिंदी के फेवर में जा रही हैं। अब देखिए ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन क्या है, the government works of the state can be done in the. अब जो स्टेट, जो गवर्नमेंट है जो वर्क करती है, है ना, स्टेट गवर्नमेंट, किसमें किसमें किया जाता है ये, तो इसका आंसर क्या होगा बच्चों, इसका आंसर होगा both official language of the state and English, क्योंकि इंग्लिश को मतलब साथी लैंग्वेज के रूप में जाना गया है, माना गया है, रिकग्नाइज किया गया है। How our language policy can favour the English speaking elite, हम किस तरीके से हमारी जो लैंग्वेज पॉलिसी है इंग्लिश स्पीकिंग एलाइट पॉलिसी को फेवर करती है। इसका आंसर क्या होगा बच्चों, इसका आंसर होगा to continue English after 1965 as official language, ठीक है ना। इसको ऑफिशियल लैंग्वेज के लिए मतलब कंटिन्यू किया गया है, लेकिन हिंदी के साथ भी। Central government tried to promote Hindi but it does not mean, अब सेंट्रल गवर्नमेंट ने प्रमोट किया हिंदी को, लेकिन इसका मतलब ये नहीं निकाला जाएगा कि क्या? Hindi can be imposed on a non Hindi speaking people. ये एक तरीके से फेडरलिज्म सिस्टम की कैरेक्टरिस्टिक्स है। इसके बाद अपना नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? State which voluntarily demanded that use of English for official purpose should be continued is. अब इसमें आंसर क्या होगा स्टूडेंट? इसका आंसर क्या होगा? तमिलनाडु। तो तमिलनाडु ही एक ऐसा स्टेट था जहाँ पर ये सारी चीज़ें देखी जानी थी। तो student, hope you enjoyed this video lecture.